नमास्कार स्वगात्याप का हमारे अचार जागिंद्र विशाच चेनल पर कले से खत्म होगी सन की साढ़े साती इन पांच राशियों को मिलेगी आपार खुशियां दोस्तों जोतिस सास्त्र में सन देव को नियाय का देपता बताया गया है ऐसा बताया जाता है कि सन देव मनिश को अपने कर्मों के हिसाब से सुभ या अशुव फल देते हैं यदि किशी व्यक्त के कुंडली में शन की सुभ इस्त्ती है तो इसकी बज़े से उश व्यक्त को अपने जीवन में शभी सुक्षुधाओं की प्राप्ती होती है उश्य वेक्ति का जीवन हाशी खुशी में बितीत होता है परन्तु अगर किशी वेक्ति के कुंडली में शन की असुव इस्तिती होती है तो इसकी बज़े से जीवन में एक किवाद एक कई प्रकार की प्रेसानिया उत्पन होने लगती है वेक्ति को अपने काम काज में सफलता नहीं मिलती किशन किशी वेक्ति से अक्षर वेक्ति प्रेसानियों से घिरा रहता है सनिदेव की चाल बहुत धिमी होती है यह एक राशी शे दूसरी राशी में अपना इस्थान बदलने में धाई वर्स लगा देते हैं यानि अगर किश वेक्ति की राशी में शनिदेव उपस्थित हैं तो धाई वर्सों तक उसका प्रभाव रहेगा जोतिस सास्त्र के अंसार अगर किशी इनसान के उपर शन की महादसा शन की साढ़े साती और सनिदहया का प्रभाव है तो जीवन में उसके कई प्रकार की उसको परिशानिया उतपन देखनों को मिलती है दोस्तों अब आपके उपर शनी भारी है या नहीं इसको कैसे पहचान सकते हैं इसके लिए जोतिस सास्तर में कुछ ऐसे संकेत बताए गए हैं जिसके सहायता से आप इस बात को जान सकते हैं आपको हम बता दें की जोतिस सास्तर के अनसार जिन लोगों के उपर सनी भारी रहता है। उन लोगों के शिरकेवाल गिरने लगते हैं। ऐसे संकेत इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि उस ब्यक्ति के उपर सनी की छाया पढ़ना शुरू हो चुकी है। अगर आपको अपने जीवन में इस तरह के संकेत मिल रहे हैं तो तुरं पढ़ना शुबते हैं। ब्यक्ति को किसी न किसी से नुकसान का सामना करना पड़ता है। शनी भारी होनी की वज़े से ब्यक्ति के शुखाव बदल जाता है। शरीव में आलश भर जाते हैं, घूमने फिरने में मन लगा देते हैं, ब्यक्ति के कामकाज को टालने की आदत होती है, इतना ही नहीं, बलकि सनी खराब होनी के विज़े से कामकाज में बाधाएं उत्पन होने लगती है, बंते-बंते काम बिगड जाते हैं, नोकरी छुट ज जाती है, बिजनिस व्यापार धीरे-धीरे चलने लगते हैं, दाढ़ी बाल हमेशा बड़े रहते हैं, इनसान की रुची गलत कारियों में, गलत संगत में और मांश मदरा खाने पीने में अधिक होने लगती है, अगर ब्यक्ति के उपर शनिक की अशुब द्रश्टी होती है, तो ब्यक्ति कोई न कोई जूट भी बोलने शुरू कर देते हैं, घर की दीवारे अचानक से गिरने लगती हैं, और घर में अगर कोई पालतु जानवर है, तो अचानक उनकी मरतु हो जाती है, इनसान की नोकरी, बिजनिस व्यापार में अधिक परिशानिया होने लगत जाती सरल उपाई बताए गए हैं, जैसे कि हर्मान चालीसा का पाट करें, सनी चालीसा का पाट करें, महा मुरतनजय मंतर का जाप करें, सनी अश्टक का पाट करें, और ओम शम्य सनी श्राय नमे इस मंतर का जाप जरूर करें, दोस्तों, अगर आप ऐसा करते हैं, तो सनी द आप इन में से कोई भी उपाई निरंतर अपने जीवन में करते हैं तो भगवान सरी देव के कृपा से चाहे आप उपर साढ़े साती हो धहया हो उसका असर नहीं पड़ेगा और शुब दृष्टी आपको उपर सदेव भगवान सरी देव की बनी रहेगी इसके साथ ही साथ बहुत कम मेनत करने के बजाए आपको जवरिस्त सफलता आपके जीवन में प्राप्त होगी शुख शुबधाओं प्राप्त होगी दोस्तों बता दे की माता लक्ष्मी को धनकी देवी कहा जाता है और हर कोई यहीं चाहता है कि उसके उपर माता लक्ष्मी का पार किरपा ब नियोग बन रहे हैं कि कल सुबह से माता लक्ष्मी और भगवान संदे एक साथ प्रसंद हो रहे हैं जिसकी वज़ा से कुछ राशियों की अब किसमत चमकने वाली है जी हैं दोस्तों इन राश वालों के बारे में होने वाले लाब के बारे में आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे तो आपसे अन्रोध है कि बीडियो का बिल्कुल भी मिश्णा करें और इसे शुरू से लेकर अंतक जरूर देखें तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले जो राशियाती है दोस्तों बता दे वो है यहाँ पर मिथन राश मिथन राश के आद को बता बताने वाली है इसके साथ इसाथ स्वास समंधी समस्याओं से आपको छुटकारा प्राप्त होगा आप अपने सत्रों पर विजय प्राप्त करेंगे घर परिबार में आपको खोश्यों का बाता बरण बना रहेगा दोस्तों अगली जो राशी है वो है तूला राश तूला पूरा सहयोग प्राप्त होगा नौकरी पैसा वाली बेक्तियों को पदोनत कहांसिल हो सकती है दोस्तों अगली जो राशी यानी जो तीसरी आती है तो वो है यहाँ पर दोस्तों बता दे मकर राश मकर राश क्यातकों अब आपके किसमें जवरस्त लाप मिलेगी अलाकि कार के लाब देखने को मिलेंगे जो भी कार अधोरे पड़े थे वो भी कार पूरे हो जाएंगे भगवान संदेव की अपार कृपा दिश्ट बरसेगी नौकरी की चाहत रखने वालों को नौकरी की प्राप्ती होगी और कई महत्पूर योजनाओं का लाब मिलेगा आपके द काफी कारगार सावित होंगी भगवान संदेव कृपा से आप दिन दुगनी राज चवगनी तरह की करेंगे आंधनी के स्तुरोथ बढ़ेंगे शाती ब्यापारिक शेत्र में किशी प्रकार के रुकाब देती तो वो भी आपकी दूर होने वाली है कई महत्पूर का असर नहीं होगा भगवान संदेव की पिशेश कृपा दुष्ट बरसेगी आपको अपार धन संपत्ति के मालिक बन सकते हैं कई महत्पूर शेत्रों से लाब होगा बतादी कि इस समें आप जो भी कार करेंगे जो भी निरने लेंगे भगवान संदेव कृपा से जवरस् दोस्तो अगली जो राशी आती है दोस्तो बता दे वो है यहाँ पर धनूराश धनूराश के याद को अब आपकी आमदनी बहुत तेजी से बढ़ेगी कई प्रकार के लाब देखनों को विलेंगे शिक्षा के शितर में शुदार होगा प्रेम जीबन में खुशिया वर्ष शट्टा से लाब होगा विशेश खुशिया प्राप्त होने वाली है तो दोस्तो इन राश्यों को विशेश लाब होने वाला है तो दोस्तो कमेंट में लिखेगा जैसे देव साथी वीडियो को लाइक करिएगा जद जद सेर करिएगा और चैनलों को सब्सक्राइब करिए जाए शनुरेब